Hello दोस्तों, welcome back to my channel civil users. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं बीस फीट बाई पचास फीट के प्लॉट का two B H K house plan. तो चलिए दोस्तों, टाइम वेस्ट ना करते हुए सबसे पहले मैं आपको इस प्लॉट की डिटेल समझा देता हूं। दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि आज के हमारे क्लाइंट हैं मिस्टर अजेंद्र, जो कि सोनीपत हरियाणा से हैं। और दोस्तों इनके प्लॉट का साइज़ है बीस फीट बाई पचास फीट, जो कि ये प्लॉट है टोटल एक हज़ार वर्ग फुट और एक सौ ग्यारह पॉइंट बारह वर्ग गज का, ठीक है। और दोस्तों ये जो प्लॉट है वो ईस्ट फेसिंग प्लॉट है, यानी कि इस प्लॉट के ईस्ट में रोड है, ठीक है। अभी फ्रेंड्स बात करते हैं इस प्लॉट की रिक्वायरमेंट्स के बारे में कि हमें इसमें क्या क्या बनाना है। दोस्तों देखिए, सबसे पहले हमें इस प्लॉट को टू बी एच के डिजाइन करना है। टू बी एच के कैसे कैसे जरा समझिए। सबसे पहले हमें दो बेडरूम चाहिए, ठीक है, और इन दोनों ही बेडरूम्स में हमें दो टॉयलेट और दोनों में अलमारी या फिर कबोर्ड हमें डिजाइन करके देना है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अभी बात करते हैं ओपन किचन हमें बना के देनी है, जिसमें यू शेप की स्लैब लगी हुई होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद एक लॉबी चाहिए, एक स्टेयरकेस बेसिकली हमें आउटसाइड में डिज़ाइन करनी है। आउटसाइड में क्यों डिज़ाइन करनी है वो भी समझिए, क्योंकि क्लाइंट का कहना है कि इन फ्यूचर वो फर्स्ट फ्लोर या फिर सेकंड फ्लोर बनाएगा तो उसको as a rent purpose use करेगा, ठीक है। तो इसलिए हम यहाँ पे स्टेयरकेस आउटसाइड में डिज़ाइन करेंगे। उसके बाद स्टोर रूम चाहिए और एक कार पार्किंग भी हमें इस प्लॉट में डिज़ाइन करके देनी है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मैं भी आपको लेके चलता हूँ इस प्लॉट के डिज़ाइन पर, ठीक है। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे इस बीस फीट बाई पचास फीट के प्लॉट का two B H K house plan client की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कुछ इस तरह से डिजाइन किया हुआ है। तो चलिए दोस्तों अभी मैं आपको इस houseplan को स्टेप बाय स्टेप समझाता हूं। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करेंगे इस houseplan के मेन गेट के बारे में। देखिए नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में मैंने दस फीट चौड़ा गेट का साइज दिया हुआ है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यानी कि गेट हमारा नॉर्थ ईस्ट में है तो वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही दिशा में है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स जब आप गेट में घर में एंट्री करते हो गेट से, तो आपको यहाँ पे मिलती है कार पार्किंग। पार्किंग का यहाँ पे साइज है ग्यारह फीट छः इंच बाई पंद्रह फीट का, बहुत ही बड़ा साइज मैंने दिया हुआ है पार्किंग के लिए, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे देखोगे लेफ्ट में मैंने स्टेयरकेस बनाई हुई है। स्टेयरकेस की अप डायरेक्शन आप देख सकते हो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है, ठीक है। यानी कि स्टेयरकेस भी हमारी वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अगर स्टेयरकेस की फ्लाइट विड्थ के बारे में बात करें, यानी कि चौड़ाई के बारे में बात करें, तो देखिए तीन फीट तीन इंच की चौड़ाई हम यूज़ करेंगे लैंडिंग वगैरह की स्टेयरकेस की, ठीक है। अभी अगर राइजर और ट्रेड के साइज़ के बारे में बात करें तो देखिए फ्रेंड्स राइजर हम खड़ाई जो होगी हमारी स्टेयर की वो सात इंच की होगी और ट्रेड जिस पर आप पैर रखते हो उसकी चौड़ाई होगी आपकी दस इंच की, ठीक है। अभी फ्रेंड्स नेक्स्ट बात करते हैं इस स्टेयरकेस के टोटल एरिया के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स सात फीट नौ इंच बाई दस फीट साढ़े आठ इंच का हमारा यहाँ पे टोटल स्टेयर का एरिया होगा, ठीक है। जिसमें फ्रेंड्स यहाँ पे हम स्टेयर के नीचे स्टोर रूम बनाएंगे जिसका साइज होगा सात फीट साढ़े चार इंच बाई चार फीट का, ठीक है। अभी फ्रेंड्स घर में हम मेन एंट्री करते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने चार फीट चौड़ा डोर दिया हुआ है। इस डोर से आप घर में एंट्री करोगे तो फ्रेंड्स सबसे पहले यहाँ पे आपको मिलेगी चार फीट साढ़े चार इंच चौड़ी एक गैलरी, ठीक है। इस गैलरी से फ्रेंड्स आप आगे बढ़ते हो तो आप यहाँ पे सबसे पहले इस रूम में आते हो, ठीक है। इस रूम का साइज देखिए बहुत बड़ा दिया हुआ मैंने, चौदह फीट छः इंच बाई ग्यारह फीट का। क्लाइंट की रिक्वायरमेंट है, उसको बड़े बड़े रूम्स ही चाहिए थे, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे रूम का साइज काफ़ी अच्छा है, जिसमें मैंने दो फीट चौड़ी एक कबर्ड भी अटैच की हुई है, ठीक है।
उसके बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे इस बेडरूम में मैंने एक टॉयलेट अटैच किया हुआ है। इस टॉयलेट का साइज देखिए सात फीट साढ़े चार इंच बाई चार फीट साढ़े तीन इंच का बहुत अच्छा टॉयलेट का साइज़ है। इसमें एक कमोड, ये वॉश बेसिन और ये शावर, और इसके बराबर में यहाँ पे मैंने ये वेंटिलेटर लगाया हुआ है प्रॉपर रोशनी के लिए, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने ये विंडो लगाई हुई है आउटर साइड में इस बेडरूम में प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आप इस बेडरूम से आगे बढ़ते हो तो लॉबी में आते हो। लॉबी का साइज़ है ग्यारह फीट साढ़े चार इंच बाई नौ फीट का, ये भी साइज़ अच्छा है लॉबी के लिए। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैंने किचन बनाई हुई है जिसमें यू शेप की स्लैब लगाई हुई है, जो कि दो फीट चौड़ी किचन में स्लैब लगाई हुई है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स क्लाइंट की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे एक छोटा सा मंदिर भी बनाया है, ठीक है। और यहाँ पे एक मैंने वॉश बेसिन भी दी हुई है लॉबी वगैरह के लिए, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आप इस लॉबी से आगे बढ़ते हो तो इस बेडरूम में जाते हो, ठीक है। इस बेडरूम का साइज देखिए तेरह फीट बाई बारह फीट का ये रूम का साइज है, ठीक है। जिसमें मैंने यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए एक डोर विंडो अटैच दी हुई है ओ टी एस में जाने के लिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे डोर का साइज दो फीट नौ इंच का मैंने दिया हुआ है। इस डोर से आप इस ओ टी एस में एंट्री करोगे। यहाँ पे देखिए इस ओ टी एस का साइज है छह फीट तीन इंच बाई चार फीट नौ इंच का, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स इस ओ टी एस से क्या होगा, इस बेडरूम को वेंटिलेशन मिलेगा, इस किचन को वेंटिलेशन मिलेगा, और यहाँ पे मैंने एक अटैच टॉयलेट बनाया हुआ, इस टॉयलेट को भी इस ओ टी एस से वेंटिलेशन मिलेगा, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे टॉयलेट का साइज आप देख सकते हो चार फीट तीन इंच बाई छह फीट साढ़े दस इंच का यहाँ पे टॉयलेट का साइज है। और ये आपका कमोड, ये वॉश बेसिन है और ये आपका शावर है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आप आगे बढ़ते हो तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो इस बेडरूम के लिए मैंने यहाँ पे एक अटैच अलमारी भी बनाई हुई है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट बात करते हैं इस houseplan के छज्जे के बारे में। तो फ्रेंड्स आप आउटर साइड में देख सकते हो मैंने यहाँ पे तीन फुट चौड़ा एक रूफ प्रोजेक्शन यानी कि छज्जा मैंने यहाँ पे बाहर साइड में निकाला हुआ है, ठीक है। ये तो फ्रेंड्स बात हुई houseplan के बारे में, ठीक है। अभी फ्रेंड्स बात करते हैं इस houseplan के टोटल डोर एंड विंडो के साइजेस के बारे में, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे डोर विंडो का इंडेक्स मैंने बनाया हुआ है। देखिए इस houseplan में जहाँ पे आपको डी मिलेगा वहाँ पे डोर का साइज होगा चार फीट बाई साढ़े आठ फुट का। डोर का साइज डी कहाँ पे है, ये यहाँ पे मेन एंट्री हमारी डोर की होगी, ठीक है। डी वन के लिए जो बेडरूम वगैरह के डोर होंगे उनका साइज होगा साढ़े तीन फुट बाई साढ़े आठ फीट का, ठीक है। डी टू के लिए हम ढाई फीट बाई साढ़े आठ फुट का डोर का साइज यूज करेंगे, क्यों जरा ये भी समझिए, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स ये वाला जो डोर का साइज होगा हमारे इस टॉयलेट का डोर का साइज, ठीक है, तो ये हम ढाई फीट बाई साढ़े आठ फीट का डोर का साइज यूज करेंगे। क्यों? क्योंकि फ्रेंड्स इसमें वेंटिलेटर नहीं लगा हुआ है, तो जो डोर के ऊपर का जो वेंटिलेटर होगा डेढ़ फुट का जो वेंटिलेटर होगा उसी से ही हम इस टॉयलेट को वेंटिलेशन देंगे, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अगर इस वाले डोर के वेंटिलेटर के बारे में बात करें तो यहाँ पे मैंने वेंटिलेटर दिया हुआ है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम डोर का साइज यूज करेंगे ढाई फीट बाई सात फीट का डोर का साइज, ठीक है। अभी फ्रेंड्स नेक्स्ट बात करते हैं डोर विंडो अटैच के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने डोर विंडो अटैच दिए हुए, देखिए इसमें डोर का साइज होगा दो फीट नौ इंच बाई साढ़े आठ फुट और जिसमें विंडो का साइज होगा दो फीट बाई छः फुट का, ठीक है। अभी फ्रेंड्स नेक्स्ट बात करते हैं विंडो के बारे में। देखिए यहाँ पे डब्लू का साइज होगा साढ़े चार फुट बाई छः फुट। डब्लू कहाँ पे है, ये है आपका डब्लू, ठीक है। डब्लू वन कहाँ पे है, ये जो आपकी किचन की विंडो है इसका साइज होगा साढ़े तीन फुट बाई पाँच फुट, जो ग्राउंड फ्लोर से साढ़े तीन फीट की हाइट पर लगेगी, और डब्लू हमारी ढाई फीट की हाइट पर लगेगी, ठीक है। वेंटिलेटर का साइज होगा दो फीट तीन इंच बाई डेढ़ फीट का, ये ग्राउंड फ्लोर से सात फीट की हाइट पे लगेगा, ठीक है।
अभी फ्रेंड्स नेक्स्ट बात करते हैं इस houseplan के टोटल कॉलम्स के बारे में। देखिए फ्रेंड्स ये जो सभी ब्लैक डॉट हैं ये सभी हमारे कॉलम्स हैं। और फ्रेंड्स इस houseplan में मैंने दो टाइप के कॉलम यूज़ किए हुए हैं। क्यों? क्योंकि फ्रेंड्स इन फ्यूचर क्लाइंट इसको as a first floor second floor भी बनाएगा, जो रेंट पर्पस के अकॉर्डिंग बनाएगा, ठीक है। तो लोड कैपेसिटी को ध्यान में रखते हुए मैंने यहाँ पे कॉलम का साइज दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे मैंने दो टाइप के कॉलम यूज़ किए हुए हैं, एक तो नौ बाई बारह का कॉलम है और एक नौ इंच बाई नौ इंच का कॉलम है, ठीक है। नौ इंच बाई एक बारह इंच को हमने यहाँ पे सी नाम दिया हुआ है, नौ इंच बाई नौ इंच को हमने यहाँ पे सी वन नाम दिया हुआ है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे प्लान में देखकर समझ सकते हो, जहाँ पे मैंने सी दिया हुआ है, जैसे ये सी है, ये सी है, ये सी है, तो ये सभी हमारे नौ बाई बारह के कॉलम है। देखिए फ्रेंड्स ये वाला हमारा छोटा कॉलम है, तो ये सॉरी मैंने यहाँ पे गलत लिख दिया हुआ है, तो ये जो हमारा कॉलम है ये सी वन कॉलम है, ठीक है फ्रेंड्स। अभी फ्रेंड्स इस तरह से आप ध्यान में रख सकते हो, ये सी कॉलम जो है वो नौ बाई बारह का है, ये सी वन जो है वो नौ बाई नौ का है। आगे आप देख सकते हो ये सी है तो मतलब ये नौ बाई बारह का है, ये सी वन है तो ये नौ बाई नौ का है, ठीक है। तो इस तरह के कॉलम का नाम पढ़ के आप अंदाजा लगा सकते हो कि कौन सा कॉलम कितने साइज का है, ठीक है। अभी फ्रेंड्स लास्ट बात करते हैं कि इस घर को बनाने में हमारा टोटल कितना खर्च आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स इस घर को बनाने में टोटल हमारा बारह लाख से तेरह लाख का खर्च आएगा, यानी कि बारह से तेरह लाख में ये ग्राउंड फ्लोर कंप्लीट रेडी हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों I hope कि अभी आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे कि आपको इस बीस फीट बाई पचास फीट के प्लॉट का two B H K house plan client की प्रॉपर एक एक रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आप किस तरह से डिजाइन कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.